Hello friends, welcome back to my channel. This is me priyankashekhawat. I hope you all are doing great. So guys, आज मैं शेयर करने वाली हूँ आपके साथ ये Rajputana type of makeup look. And इसके लिए सबसे पहले हम यूज़ कर रहे हैं Kama Ayurveda का रोज़ वाटर स्प्रे, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा है। मुझे बहुत अच्छा लगता है ये, मैं कई वीडियोस में अपना यूज़ कर चुकी हूँ। बहुत ही अच्छा सेटल सा ग्लो देता है हमको। तो हम इसको अच्छे से स्प्रे करके अब्जॉर्ब हो जाने देंगे अपनी स्किन पे। सो गाइस, अब हम इसके बाद यूज़ करेंगे अपना पॉन्ड्स का सुपर लाइट जेल। ये ऑयल फ्री मॉइस्चराइज़र है और बिल्कुल भी चिपचिप नहीं करता है। अगर आपकी भी मेरी तरह ऑयली स्किन है तो आराम से आप इसको यूज़ कर सकते हो, क्योंकि ये बिल्कुल भी नॉन स्टिकी है और इसमें vitamin E plus hyaluronic acid भी रहता है, तो हमारी स्किन ऑटोमेटिक ग्लो करती है इसको लगाने से। अच्छे से लगा के डॉट डॉट करके लगाएंगे ताकि सब जगह इवनली लग जाए हमारे फेस पे। और फेस को रगड़ना नहीं है, कोशिश करना है कि बस फेस के अंदर अब्जॉर्ब होता जाए। तो इसको हम लगा लेंगे। एंड लगाते ही देखो कितना सटल सा ग्लो आ गया है मेरे फेस पे, आईज़ के नीचे एंड फोरहेड पे, चीक्स पे, चीक बोन पे, हर जगह अच्छे से इसको लगा लेना है। और इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ अपना सनस्क्रीन, जो कि है लोटस का। I think ये एस पी एफ फोर्टी फाइव या फिफ्टी ऐसे कुछ होता है, एस पी एफ फिफ्टी वाला सॉरी मैं यूज़ कर रही हूँ। तो गर्मियों के टाइम पे सनस्क्रीन तो, तो आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है, यूज़ करना ही करना है, चाहे कुछ हो जाए, क्योंकि घर के अंदर भी यूवी रेज हमारे फेस पे पड़ती हैं। इसके बाद हम यूज़ करेंगे मैक का ये फाउंडेशन एंड इसका शेड है एस पी एफ फिफ्टीन और ये आता है पंप फॉर्म में। तो हल्का सा हम इसको अपने हैंड पे लगा लेंगे क्योंकि ये मेरे स्किन से एकदम से मैच करता है। अभी आपको देखने पे लग रहा होगा कि काफ़ी ज़्यादा लाइट है, पर वो लाइट नहीं है। अभी अच्छे से जब मैं इसको ब्लेंड आउट करूँगी तो ये पूरा मतलब ऑड सा नहीं लगेगा, ऐसा नहीं लगेगा कि ओवर लगा लिया है। अब with the help of beauty blender हम इसको पूरे फेस पे अपने अप्लाई करेंगे and dot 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 वैसे भी मैंने कर दिया था। एंड बाउंसी फॉर्म में हम इसको अप्लाई करना है, रगड़ना नहीं है बिल्कुल भी। थोड़ा सा टाइम टेकिंग है, आप लोग आराम से अपना पूरा टाइम लेके इसको ब्लेंड आउट करिएगा। एंड यूट्यूब पे आपको दिखता होगा सब एकदम से कर लेते हैं, तो वो एकदम से नहीं होता, इसमें थोड़ा टाइम लगता है। अच्छे से ब्लेंडिंग जितना अच्छा करोगे आप उतना अच्छा बेस रेडी होगा। अब इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ अपना एल ए गर्ल का कंसीलर, इसका शेड है मीडियम बीज, तो ये मुझे काफ़ी ज़्यादा सूट करता है। एंड डार्क सर्कल तो मेरे ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हैं, तो मैं यूज़ करूँगी अंडर आइज़ पे। और छोटे छोटे से पिंपल मार्क्स भी हैं मेरे फेस पे, तो उसे छुपाने के लिए भी मैं थोड़ा थोड़ा सा लगा लूँगी। एंड ऊपर आई शेडो के लिए मुझे आई बेस रेडी करना था, तो मैंने वहाँ पे भी अप्लाई किया है, क्योंकि जब कर ही रहे हैं तो एक साथ ही हर जगह मैं अप्लाई कर ले रही हूँ। बाद में अभी इसको भी ब्यूटी ब्लेंडर से सेट कर लेंगे। तो हर जगह हमने अप्लाई कर लिया है जहाँ पे हमें करना था कंसीलर। अब सेम ब्यूटी ब्लेंडर से हम इसको, अ, अपने कंसीलर को अच्छे से कर लेंगे। इसका ये पॉइंटेड वाला हिस्सा हम अपने आई के कॉर्नर्स में यूज़ करेंगे, क्योंकि इससे अच्छे से लग भी जाएगा और बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट भी ब्यूटी ब्लेंडर में नहीं आएगा। तो जहाँ जहाँ पे भी हमने कंसीलर लगाया था हर जगह हम उसको अच्छे से बाउंस करके अप्लाई कर लेंगे। इसके बाद हम यूज़ कर रहे हैं ये फिट मी का कॉम्पैक्ट, इसका शेड है नेचुरल बफ। और जो एक्सेस पाउडर होगा वो हम ब्रश आउट कर देंगे और बाकी जो है अच्छे से हम अपना सेट कर लेंगे कंसीलर और फाउंडेशन को। जितने अच्छे से हमारा सेट होगा बेस उतना ही परफेक्ट लगेगा हमारा मेकअप। एंड ये वाला कॉम्पैक्ट पाउडर तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगी आप लोगों को, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मोस्ट ऑफ द वीडियोज़ में मैं, मैं यही यूज़ करती हूँ क्योंकि यही है मेरे पास और मुझे दूसरे की नीड फील नहीं होती है। और इसको हम लोग इवनली अपने नेक एरिया और ईयर्स पे भी लगा लेंगे। इसके बाद मैं यूज़ करूँगी मेकअप रिवोल्यूशन की ये आई शेडो पैलेट। इसमें से मैं जो हल्का सा डार्क ऑरेंज है शेड वो पिक करूँगी और अपने क्रीज पे लगाऊँगी आउटवर्ड टू इनवर्ड मोशन। और सेम यही करना है, जो भी प्रोडक्ट आप लेते हो प्लीज़ एक्सेस ज़रूर निकाल देना, क्योंकि अगर ज़्यादा हो गया तो उसको फिर ब्लेंडिंग करते करते फिर बहुत दिक्कत हो जाती है, बहुत टाइम टेकिंग हो जाता है। फिर सेम मैं अपने दूसरी आईलेट भी करूँगी, सेम वही शेड जो है डार्क ऑरेंज वाला वो अप्लाई करूँगी। और इसके बाद में मैंने थोड़ा सा पिंक पिंक सा हल्का सा शेड लिया है और बाकी आईलिड पे मैं उसको प्लेस करके ब्लेंड आउट कर लूँगी। अब ये जो ब्रश है ये है वेट एंड वाइल्ड का, तो इससे मैं अपने लोअर लैश लाइन पे भी दोनों कलर्स अप्लाई करूँगी जो कि मैंने अपर आईलिड पे किया है। जो जो आप लोग अपर आईलिड पे करते हो सेम वही नीचे भी करना है आपको। और इससे हम हल्का सा विंग जैसा ड्रॉ करेंगे, बहुत हल्का सा, जो कि ज़्यादा विजिबल ना हो। इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ये स्विस ब्यूटी का लिक्विड आईलाइनर, जो इसका शेड है आपका ज़ीरो थ्री कैम्पेन। तो ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा है एंड लिक्विडी फॉर्म में है, तो लगाते ही आपको शिमर शिमर सा लुक देगा। एंड कई कई साड़ियों पे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि मेरी साड़ी में गोल्ड टच है, गोल्डन, तो मुझे अच्छा लगा ये लगा के। एंड एक बार सूख जाने के बाद में ये ब्लेंड नहीं होता है गाइस, तो इसको थोड़ा आराम से लगाना आप लोग, भले ही धीरे धीरे लगाओ, लेकिन अगर लग गया है तो बहुत जल्दी ड्राई होता है और उसके बाद में बिल्कुल भी सेट नहीं होता है। तो जो भी करना है आपको बस इसी ब्रश के हेल्प से करना है। इसका एक और मतलब पाँच छः शेड्स आते हैं, तो आप लोग कोई भी ले सकते हो। थोड़ा सा ये उधर हल्का सा बहुत मिनिमल सा चला गया था तो मैं सेट कर रही थी, पर नहीं हुआ था क्योंकि ड्राई हो चुका था। अब नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ नायका की आईब्रो पेंसिल। ये तो मेरी मोस्ट ऑफ द फेवरेट है। इसमें गाइस मैंने वही प्रोडक्ट शेयर किए हैं जो कि मेरे मोस्ट फेवरेट हैं एंड मैं मोस्टली यूज़ करती हूँ उनको। तो इसको हम अपने दोनों आईब्रोज़ पे कर लेंगे, सेट कर लेंगे, क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है इधर यूपी में, तो <laughs> आईब्रोज़ मैंने कराई नहीं है, बस हल्का फुल्का सा शेप दे दिया है। और इसके पीछे जो स्पूली दी गई होती है उसकी हेल्प से मैं इसको अपनी जो हेयर्स हैं आईब्रोज़ के उसको सेट कर लूँगी। और आईब्रोज सेट होते ही फेस बहुत ज़्यादा प्रेजेंटेबल लगने लगता है।
एंड नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ ये प्लम का काजल, जो मेरा फेवरेट है वो तो ऑलवेज़ ओरिफ्लेम का दावन है, लेकिन ये प्लम का मैंने कई जगह रिकमेंडेशंस देखी, कई लोगों को सुना यूज़ करते हुए, तो मेरा भी मन हुआ, तो अभी बस मैं वही यूज़ कर रही हूँ। एंड सच में अच्छा है, जेट ब्लैक काजल है, काफ़ी अच्छा है। इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ लैक्मे का आईलाइनर, वो भी बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है। नॉर्मल जो छोटा वाला आता है I think ninety two hundred rupees का, वो मैं यूज़ कर रही हूँ। और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि सस्ता है तो चलता नहीं है, आराम से चल जाता है, अच्छे खासा फोर टू फाइव आवर्स रहता है ये आइस पे। और हम इसको बस बहुत पतली सी लाइन ड्रॉ करेंगे, क्योंकि हम जब अपना आईलैश लगाएंगे तो उसका जो बैंड ग्लू है वो दिखना नहीं चाहिए, इस वजह से बहुत पतला सा हमें आईलाइनर ड्रॉ करना है। और लैशेज़ स्टिक करने में भी इजी हो जाता है फिर। तो दोनों आइज़ में बराबर बराबर सा हमें कर लेना है। इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ये पैक की आई लैशेज़, जो इसका नंबर है वो है टेपर्ड लैश एंड 54। तो काफ़ी अच्छा लगा मुझे बिगनर्स के लिए भी, मैंने तो फर्स्ट टाइम यूज़ किया आई लैशेज़। एंड ग्लू लगा रही हूँ मैं मिस क्लेयर का, जो कि water proof eye lash adhesive glue है। एंड इसको सुखा लूँगी मैं। आई लैश पे ग्लू लगाने के बाद में थर्टी सेकेंड्स का आपको वेट करना है ताकि वो थोड़ा सा स्टिकी हो जाए और तुरंत लग जाए। तो मैं इसको ऑफ कैमरा लगा के आती हूँ क्योंकि बहुत टाइम लग रहा था, फर्स्ट टाइम यूज़ कर रही थी मैं इस वजह से। कभी भी गीला नहीं स्टिक करना है, वरना तो बिल्कुल बहुत प्रॉब्लम करेगा, वो लगने में बिल्कुल नहीं लगेगा। इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ मेबेलिन का ये hyper curl mascara, ये भी मेरा बहुत फेवरेट है, बहुत अच्छा सा, मतलब लैशेस थोड़ी लंबी सी लगने लगती हैं।
और हमें वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है। मस्कारा अगर आप ऊपर लैशेस पे लगा रहे हो तो कोशिश करो कि नीचे की लैशेस पे भी लगाओ, क्योंकि फिर अच्छा वॉल्यूम मिलता है एंड देखने में वो भी काफ़ी सुंदर सा लगता है। और आई लैशेस को लगते ही हमारी आई मेकअप आराम से ही पॉप आउट होके और अच्छा और इवन लगने लगता है, काफ़ी सुंदर लगता है। इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ मेबेलिन न्यूयॉर्क का मास्टर फ्लश क्रिएटर ब्लश, तो ये भी बहुत अच्छा है। एंड जैसे कि मैंने पहले बताया कि एक्सेस हटा के यूज़ करना है और अपने चीक बोन पे स्माइल करते हुए लगाना है, आउटवर्ड लगाना है उसको, इनवर्ड नहीं रखेंगे। और कई कई लोग होते हैं ब्लश को थोड़ा नीचे लगाते हैं तो एकदम क्लाउन सा लगता है, तो इसको हम लोग लगा लेंगे अच्छे से। एंड हल्का सा मैं फोरहेड पे भी लगाऊंगी क्योंकि मुझे वो थोड़ा सा पिंक पिंक सा अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा नहीं पर हल्का सा। एंड ब्लश हल, हल्का सा जितना आपको सही लगे उसे थोड़ा सा ज़्यादा लगाओ क्योंकि फिर वो सेटल होने के बाद में अच्छा हो जाता है। अब यूज़ कर रही हूँ मैं ओरिफ्लेम की ये लिपस्टिक और इसका जो शेड है वो है एंडलेस रेड, तो आप भी मंगा सकते हो, बहुत अच्छा है, एकदम बटरी बटरी सा है इसका जो पिगमेंटेशन, और लगाते ही एकदम बटर की तरह फिसलता है, देख रहे हो वन ड्रॉ में ही काफ़ी अच्छा है। और इसमें हल्का सा शिमर शिमर जैसा भी है, तो पास से देखने में और दूर से देखने में दोनों में ही बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है ये। और मैंने लिप लाइनर को यूज़ नहीं किया क्योंकि मेरी आदत नहीं है, तो जैसे मैं मेकअप करती हूँ वो मैं आपको बता रही हूँ। एंड मेकअप हो जाने के बाद में हम लगाएंगे यहाँ पे बिंदी। और मैं भूल गई थी अपने मेकअप को सेट करने के लिए। मेकअप सेटिंग के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड का फ़ोटो फोकस मास मेकअप स्प्रे, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और इसको थोड़ा सा ड्राई आउट हो जाने देंगे। ड्राई होने के बाद में ये हमारे मेकअप को पूरा अच्छे से सेट कर देगा। बस हमारा मेकअप हो चुका है। और हाइलाइटर की क्लिप थोड़ी सी मिस हो गई, मैंने हल्का सा मास्टर क्रोम हाइलाइटर भी यूज़ किया था जो कि मेबेलिन का था। एंड अब अपने हम हेयर्स कर लेंगे, वो आपको डिपेंड करता है कि आपको कैसा करना है। मुझे ये वाला हेयर स्टाइल काफ़ी ज़्यादा पसंद है। बस ज़्यादा कुछ नहीं करना है, हेयर्स का बीच से पार्टीशन करेंगे और राउंड राउंड करते करते लगा लेंगे पीछे अपने क्लिप। और आईज़ देखिए कितनी सुंदर लग रही हैं। और मेकअप कैसा लगा मेरा ये कमेंट सेक्शन में मुझे बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल को तो मेरे सब्सक्राइब करना ही करना है, चाहे कुछ हो जाए। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हो तो आप बाकी की वीडियोस भी इंजॉय करो एंड अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना और फैमिली एंड फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करना। तो यहाँ पे मेरी हो जाती है हेयर स्टाइल कंप्लीट।
और
हल्की फुल्की सी फ्लिक्स निकाल लेंगे। आप चाहो तो पहले ही फ्लिक्स निकाल सकते हो, मैं भूल गई थी एक्चुअली, तो मैं बाद में हल्का सा with the help of comb मैं अपनी फ्लिक्स निकाल लूँगी। ये थोड़ा सा अच्छा लगता है। अगर आप आगे की फ्लिक्स को थोड़ा कर्ल कर लो तो और भी सुंदर लुक आता है। तो मैंने सेट कर लिया है एंड ऑफ स्क्रीन जाके मैंने अपना सिंदूर भी अप्लाई कर लिया है।
और अब पहन लूँगी।
मैं अपना चूड़ा, और ये चूड़ा मेरी शादी में आया था जो कि ऑफलाइन है, वरना मैं इसको लिंक दे देती आपको। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है ये चूड़ा, बहुत अच्छा लगता है। इसमें राजा रानी जैसे बने हुए हैं, थोड़ा रजवाड़े वाली फीलिंग आती है एंड लुक थोड़ा राजपूताना है तो फिर ये तो बनता ही है। और अब पहन लूँगी मैं अपनी ज्वेलरी। ज्वेलरी का लिंक हो पाएगा तो मैं दे दूँगी आपको कमेंट्स वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, क्योंकि ये ज्वेलरी हमारी मैंने मिंत्रा से मंगाई थी तो थोड़ा अच्छा लगता है। एंड ज्वेलरी पहनते ही लुक आपका एकदम सा और हाईलाइट होके निखरता है। बस इसका जो हमें नेकलेस मिला है वो पहन लेंगे अच्छे से पीछे। आप चाहो तो पीछे बन भी बना सकते हो, गजरा लगा सकते हो, वो भी अच्छा लगता है, पर मुझे ऐसे थोड़ा ज़्यादा अच्छा लग रहा था। एंड इसके बाद बस ऐसे ही मन हुआ तो मैंने पहन ली अपनी शादी की नथ। मुझे नथ पहनने का बहुत ज़्यादा शौक़ है, मुझे बहुत अच्छी भी लगती है। एंड राजपूत हैं तो नथ तो बनता है, पहले तो लोग बहुत ज़्यादा नथ पहनते थे, अब उतना क्रेज़ नहीं है। तो ये हो गया है मेरा मेकअप कंप्लीट। और मांग विधि मैंने बाद में ऐड कर ली थी, मैं ऐड करना भूल गई थी, तो प्लीज़ बताना कैसा लगा। एंड वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना मत भूलिएगा। So guys this is my makeup, please appreciate करना क्योंकि फ़र्स्ट टाइम है ये। एंड मिलती हूँ मैं आपको अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much, thanks for watching, bye guys, take care.